नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। बीते रविवार को bihar की राजधानी Patna में ऐसी वारदात हुई जिसने लोगों को दहला कर रख दिया। राजधानी Patna इस वारदात से कपकपा उठी जब दो पक्षों के बीच हुए विवाद में पांच लोगों पर ताबड़तोड़ गोलियां चलाई गई, 50 राउंड फायरिंग हुई, जिसके बाद दो लोगों की मौत हो गई। लेकिन विवाद यही नहीं थमा, दूसरे पक्ष के तरफ से आरोपित पक्ष के घर पर विभिन्न फैक्ट्रीज में, गोदाम में, कम्युनिटी हॉल्स में आग लगा दी गई और राजधानी Patna का एक इलाका धू-धू कर जलता रहा। जिसके बाद एक तरफ bihar के डीजीपी आरएस भट्टी ने बड़ी पुलिस मीटिंग बना बुलाई और पूरे इलाके को छावनी में तब्दील कर दिया। पूरा इलाका रण क्षेत्र बना हुआ था जब लोगों का गुस्सा प्रशासन के ऊपर, लोगों का गुस्सा एक दूसरे के ऊपर फूट पड़ा था जब दो पक्षों के बीच इतना भारी विवाद हुआ। लेकिन अब इस विवाद का और इस पूरे मामले में बड़ा खुलासा हो गया है, जहां आरोपित Bachha Rai और उसके गुंडों ने पांच लोगों पर ताबड़तोड़ गोलियां क्यों चलाई, 50 राउंड फायरिंग क्यों की, इसका सच सामने आ चुका है। ये घटना अचानक से नहीं घटित हुई है, इस घटना की प्लानिंग पहले से ही चल रही थी और जैसे ही Bachha Rai को मौका मिला, Bachha Rai ने इतनी बड़ी वारदात को अंजाम दे दिया, जिसके बाद लोगों में दहशत है तो वहीं पूरा इलाका धू-धू कर पिछले दो दिनों से लगातार जल रहा है। गौरतलब है कि राजधानी Patna में डबल मर्डर के बाद गांव में तनाव है। फतुहा इलाके के जेठुली गांव में उठा विवाद थमता नजर नहीं आ रहा। दो लोगों की मौत के बाद सोमवार को फिर आगजनी हुई। बताया जा रहा है कि मुख्य आरोपी Bachha Rai के भाई उमेश राय के घर, गोदाम और मैरिज हॉल में पीड़ित गुट ने आग लगा दी। देखते ही देखते मामले को लेकर एक बार फिर इलाके में तनाव हो गया। ग्रामीणों का आक्रोश को देखते हुए मौके पर पुलिस फोर्स को तैनात किया गया। फिलहाल पुलिस इलाके में लगातार कैंप कर रही है। बताया जाता है कि जमीन विवाद में घटना को अंजाम दिया गया है। दरअसल रविवार को दो गुटों Bachha Rai और चनारिका राय में झड़प हो गई थी। बताया जा रहा है कि गाड़ी निकालने को लेकर दोनों गुट आपस में लड़ने लगे और देखते ही देखते फायरिंग होने लगी। बताया जा रहा है कि इस पूरे मसले पर पांच राउंड फायरिंग हुई। गोली लगने से चनारिका राय गुट के पांच लोगों को गोली लग गई। इस घटना में दो लोगों की मौत हो गई और तीन लोग बुरी तरीके से घायल हैं। मरने वालों में गौतम कुमार और रोशन कुमार शामिल है, जिनकी उम्र बेहद कम है।
उम, पुलिस के अनुसार अब तक सात आरोपियों की गिरफ्तारी हो चुकी है। अन्य की गिरफ्तारी के लिए पुलिस छापेमारी कर रही है। वहीं सोमवार को एक बार फिर से हो हंगामे के बाद भारी संख्या में पुलिस बल को तैनात किया गया। ग्रामीण एसपी, फतुआ डीएसपी समेत भारी संख्या में जेठुली गांव में पुलिस कैंप कर रही है। स्थानीय लोगों की माने तो आरोपी Bachha Rai दबंग प्रवृत्ति का है। एक राजनीतिक दल से उसके अच्छे संबंध है। पूरे इलाके में उसका दबदबा है। ग्रामीणों की माने तो उसने आसपास की जमीनों पर अवैध रूप से जबरन कब्जा किया हुआ है। स्थानीय लोगों की माने तो Bachha Rai और चनारिका राय के बीच जमीन को लेकर लंबे समय से विवाद है। बताया जाता है कि छह खट्टे कट्ठे जमीन को लेकर दोनों के बीच विवाद हुआ। जमीन रोड पर है, कीमत तीन करोड़ के करीब बताई जा रही है। जमीन पर दोनों गुट दावा करता है। बताया जाता है कि फिलहाल इस जमीन पर Bachha Rai का कब्जा है। बहरहाल रविवार को Bachha Rai ने विवादित जमीन पर गिट्टी गिराई थी और ट्रैक्टर लगा रखा था। बारह बजे के करीब चनारिका राय वहां पहुंचा और ट्रैक्टर हटाने को कहने लगा और अपनी गाड़ी पार्क करने लगा। इस दौरान दोनों के बीच बहस हुई। बतकुच्चन के दौरान Bachha Rai के समर्थक वहां पहुंच गए और फायरिंग करने लगे। गोली पांच लोगों को लग गई, जिसमें दो की मौत हुई। वहीं पुलिस ने त्वरित कार्रवाई करते हुए Bachha Rai के भाई उमेश राय के साथ सात लोगों को गिरफ्तार कर लिया है। Bachha Rai की गिरफ्तारी के लिए छापेमारी चल रही है। राजधानी Patna का एक इलाका इस पूरे विवाद से कांप उठा है, जहां पूरा इलाका छावनी में तब्दील हो चुका है। खुद ग्रामीण एसपी और डीएसपी वहां कैंप कर रही हैं ताकि किसी बात की अब लोगों को कोई परेशानी ना हो। बीते दिन सोमवार को पत्रकारों पर भी हमला किया गया, जहां पत्रकारों को काफी पीटा गया, उनके कैमरों को तोड़ दिया गया। तो वहीं लोगों का गुस्सा जहां तहां ज्यों का त्यों निकल रहा है। प्रशासन पर रह रहकर पथराव किया जा रहा है। गैस गोदाम के सारे गैस को गंगा की तेज धारा में बहा दिया गया, तो वहीं सिगरेट फैक्ट्री में आग लगा दी गई। Bachha Rai जो कि आरोपित है, उसके भाई उमेश राय के घर पर आग लगा दी गई। दूसरे पक्ष की तरफ से पीड़ित पक्ष ने कम्युनिटी हॉल में भी आग लगा दी और पूरा इलाका एक रण क्षेत्र बना हुआ है, जिस पर नियंत्रण पाने की जो कोशिश है वो लगातार पिछले दो दिनों से जारी है। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। नमस्कार।